नमस्कार, मैं हूं नेहा शर्मा और आप देख रहे हैं kundli tv. चलिए स्वागत करते हैं आचार्य kamalnandlal जी का। नमस्कार पंडित जी।
नमस्कार नेहा जी और दर्शकों, आपको भी बहुत बहुत नमस्कार।
फ्रेंड्स, सूर्य सिंह राशि से कन्या राशि में संक्रमण करने जा रहा है, यानी कि आने वाली है कन्या संक्रांति। किस दिन है ये संक्रांति, इसका क्या फल प्राप्त होने वाला है, स्पेशल किसके लिए है ये संक्रांति, आज हम पंडित जी से पूरी जानकारी लेते हैं।
नेहा, बहुत अच्छा प्रश्न है और कन्या संक्रांति हमेशा तब आती है जब श्राद्ध आने वाला होता है, और कन्या संक्रांति वो खास मौका है जो लोग सूर्य कैलेंडर मानते हैं वो इसी दिन से अश्विन मास की प्रारंभ भी मान लेते हैं।
जी।
तो आपको सबसे पहले बताना चाहूँगा, कन्या संक्रांति जो है सत्रह सितंबर मंगलवार के दिन है और इस दिन संक्रमण, जो संक्रमण का मतलब होता है सूर्य का किसी राशि में प्रवेश करना, उसे संक्रमण कहते हैं।
जी।
और संक्रांति जो शब्द है वो संक्रमण से ही बना है। तो इस दिन सूर्यदेव जो हैं खुद की राशि सिंह को छोड़ करके अपने बुध मित्र बुध की राशि में प्रवेश करेंगे और इसी के साथ ही मूलतः अश्विन मास का सौर्य मास जो है अश्विन, वो प्रारंभ हो जाएगा। ये विशेषतर वो महीना है जिस महीने में शक्ति की उपासना की जाती है और ये महीना जो जुड़ा हुआ है सौर्य कैलेंडर के हिसाब से आद्या शक्ति और पितरों से संबंधित जो रिचुअल्स होते हैं उनसे जुड़ा हुआ है, क्योंकि इस महीने का नाम सौर्य कैलेंडर के हिसाब से महालया है और महालया का मतलब होता है आलय का, यानी कि इस समय पर सूर्य जो है अब मध्यम होने जा रहे हैं।
जी।
सूर्य की तपिश जो है अब वो धीरे-धीरे कम होने जा रही है और प्रकृति अपना परिवर्तन लेने जाएगी।
जी। तो पंडित जी, कन्या संक्रांति का पुण्यकाल कब से शुरू होने जा रहा है?
देखिए, Kanya Sankranti का पुण्यकाल शुरू होगा 17 सितंबर 2019 के दिन दोपहर को एक बजकर उन्नीस मिनट से शुरू होगा और यह चलेगा शाम को छह बजकर इक्कीस मिनट तक। और इसके साथ साथ आपको और भी बताना चाहूँगा, ये जो अवधि है ये पाँच घंटे दो मिनट की रहेगी, इसे संक्रमण काल कहते हैं।
जी।
इसके बाद में महापुण्यकाल, महापुण्यकाल लगभग वो पीरियड होता है जब बहुत क्लोज होता है सूर्य सिंह राशि को छोड़ रहा होता है और कन्या में प्रवेश कर रहा होता है, तो उस पीरियड काल को, उस इन्फेक्शन पीरियड काल को हम संक्रमण काल कहते हैं, महापुण्य काल। वो है दोपहर को एक बजकर उन्नीस मिनट से लेकर तीन बजकर इक्कीस मिनट तक और ये लगभग लगभग दो घंटे दो मिनट का पीरियड रहेगा।
जी। पंडित जी, जैसे जो सूर्य है वो राशि परिवर्तन करने जा रहे हैं, तो इसका जो प्रभाव है वो व्यापारियों पर यानी कि बिजनेसमैन जो हैं उन पर कैसा रहेगा?
पूरी जानकारी मैं आपको देता हूं। देखिए, आ, हेल्थ से लेकर वेल्थ सभी के ऊपर जानकारी दूंगा छोटी छोटी।
जी।
देखिए, सबसे पहले बता दूं किस समय वो क्षण क्या है, संक्रांति पल क्या है। संक्रांति पल है एक बजकर उन्नीस मिनट दोपहर का। ठीक उस समय सूर्य जो है वो कन्या राशि में प्रवेश कर जाएंगे। और आपने जैसे पूछा तो संक्रांति का फल क्या है। देखिए, ये संक्रांति जो है क्योंकि कन्या राशि में आ रही है, बुध की राशि में आ रही है, तो व्यापारियों के लिए तो बहुत अच्छी जाने जा रही है। चीज़ें बेहतर होंगी, बाजार से कुछ हद तक मंदी भी कम होगी। बात करते हैं वस्तुओं की जो लागत है वो लगभग सामान्य रहेगी, लेकिन सेल्स अच्छी बढ़ जाएंगी और आम जनमानस के मन में थोड़ी स्थिरता जरूर आएगी। आज से पहले बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स चल रही थी, लेकिन अब स्थिरता आ जाएगी। लेकिन ये विशेष संक्रांति स्वास्थ्य के दृष्टि से कभी अच्छी नहीं होती है। कालपुरुष सिद्धांत के अनुसार सूर्य कालपुरुष के छठे भाव में आ रहा है। छठा भाव जो होता है रोग व्याधि पीड़ा का द्वारा माना जाता है। तो इस संक्रांति पर लोग खांसी से ज़्यादा पीड़ित होंगे क्योंकि वेदर चेंज हो रहा है, ठंड भी होगी, वायरल इन्फेक्शंस भी होंगे। और इस संक्रांति का जो फल है वो ये है, क्योंकि ये छठे भाव में सूर्य आ रहा है इसलिए राष्ट्रों के बीच में संघर्ष भी होगा और बारिश अब बिल्कुल बंद हो जाएगी एकदम। इसकी वजह से उमस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी और बीमारियां बहुत ज़्यादा फैलेंगी क्योंकि पानी जमा हो चुका है और पानी अब जैसे ही गर्म होगा उसमें मच्छरों की पैदाइश ज़्यादा हो जाएगी।
जी, तो पंडित जी, जैसे आपने बताया कि इसका हेल्थ पर बहुत बुरा प्रभाव पड़ने वाला है, तो इस क्रांति पर जब कोई भी संक्रांति है उस पर दान का बड़ा महत्व होता है, तो क्या चीज़ें ऐसी दान करनी चाहिए कि जो हेल्थ प्रॉब्लम्स लोगों को कम आए?
जी। बिल्कुल। देखिए, समझने योग्य ये होगी कि इस दिन विशेष तौर पर हरी चीज़ों को दान करने का बहुत महत्व है। जिस दिन ये संक्रांति आ रही है वो दिन मंगलवार का दिन है, तो इसका करण जो है वो विष्टिकरण है जिस समय पर ये संक्रांति पड़ रही है। इसके हिसाब से चीज़ें जो हैं वो थोड़ा अटक अटक के चलेंगी। दूसरी बात, एक चीज़ और देखनी होगी, वो ये है कि संक्रांति जो नक्षत्र है वो क्षिप्र नक्षत्र है, जिसके अंदर संक्रांति मूव हो रही है वो अश्वनी नक्षत्र रहेगा, तो इसे क्षिप्र नक्षत्र कहा गया है। इसकी वजह से केतु से संबंधित नक्षत्र होने के कारण इसमें मच्छर बहुत ज़्यादा उत्पन्न हो जाएंगे संक्रांति के बाद में और मच्छरों से पीड़ा होगी जनता को।
जी।
अब आपने पूछा इस दिन विशेष तौर पर क्या दान करें, तो देखिए, क्योंकि मंगलवार का दिन है, अश्वनी नक्षत्र है, केतु भी इन्वॉल्व है, मंगल भी इन्वॉल्व है और बुध से संबंधित है, तो विशेष तौर पर इस दिन केतु से संबंधित दान किया जाए तो बहुत रिच फलदायक होता है।
इस दिन विशेष तौर पर गणपति को आप सिंदूर चढ़ा सकते हैं, गणपति को दुर्वा चढ़ाएं और साथ ब साथ के अंदर हरी चीज़ों का दान करें। विशेष तौर पर लौकी इस दिन गाय को आप अर्पित करें तो बहुत आपको लाभ हो सकता है। और विशेषतर ये जो दिन है ये गणपति के उपासना का भी दिन है और इस दिन गणपति को लाल धागे में पिरोई हुई दुर्वा आप चढ़ाएं और हरी चीज़ों का दान करें तो आपको बहुत लाभ होगा।
जी।
और मक्के का दान इस दिन बहुत विशिष्ट रूप से फलदायी होता है। इस दिन आ, अगर भुट्टे मिल रहे हो तो गरीब बच्चों को भुट्टे जरूर दान करें।
जी, तो पंडित जी जैसे ये कन्या संक्रांति है तो कन्याओं के लिए ये संक्रांति कैसी रहेगी?
देखिए, कन्याओं के लिए संक्रांति विशेष तौर पर सही रहेगी, अच्छी रहेगी, क्योंकि ये संक्रांति का वो समय है कि इसके थोड़े दिन बाद में नवरात्र शुरू होने वाला है, तो शक्ति का पूजन है। और कन्या जो हमारी है वो शक्ति ही है, नारी शक्ति है, मूलतः भगवान शंकर का आधा हिस्सा है।
जी।
तो ये संक्रांति कन्याओं के लिए बहुत अच्छा रहेगी। इस संक्रांति के अंदर जितनी भी लेडीज हैं उनको बहुत लाभ होने जा रहा है और पढ़ाई में भी ब्रिलियंसी जरूर आएगी।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद पंडित जी इस अहम जानकारी के लिए।
नेहा जी, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद और दर्शकों आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद।
उम्मीद है आप सबको ये जानकारी बहुत पसंद आई होगी। तो फ्रेंड्स, इसी तरह की और भी जानकारियां हम आपके लिए लेकर आते रहेंगे। तब तक के लिए नमस्कार। लेकिन जाने से पहले हमारा YouTube channel Kundli TV, Facebook page Kundli TV like और शेयर करना ना भूलें।